इसराइल हमास युद्ध के बाद से ही लाल सागर, बाबल मंडेप और एडन की खाड़ी एक आग का दरिया बने हुए हैं और यमन का हूती बार बार इन इलाकों में पस्चमी देशों और इसराइल से जुड़े जहाजों पर मिसाइल, रॉकेट और ड्रोन हमले कर रहा है तो हूती उसे वहीं उड़ा देता है, यहां तक कि अमेरिका और बिटेन जैसे देशों ने अपने युद्ध पोत इन इलाकों में तैनात किये हुए हैं लेकिन इसके बावजूद हूती के होसले पूरी तरहा से बुलंद है और अब हूती ने एक बार फिर एडन की खाड़ी में चार जहाजों पर ताबर तोड़ हमले किये हैं हूती का कहना है कि उसने ड्रोन और नौसैनिक मिसाइलों से अमेरिकी युद्ध पोत पर हमला किया है हूती के मताबिक उसने MSC डार्विन शिप, MV यॉक टाउन और MSC गिना पर हमला किया है वहीं दूसरी तरफ 10 अप्रेल 2024 को अमेरिकी सेना ने कहा था कि उसने एडन की खाड़ी में एक एंटी शिप बैलेस्टिक मिसाइल को इंटरसेप्ट किया है जो संभवता हूती द्वारा MV यॉक टाउन की तरफ दागी गई थी इस हमले में कोई हताहत या नुकसान नहीं हुआ है वहीं दूसरी तरफ इस हमले को लेकार हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर याया सारी का भी बायान आ गया है जिसमें उन्होंने अमेरिकी युद्पोत पर हमले की बात कही है नफदति अल्गुवात बहरीया फिल्गुवाति अल्मसल्छति यमनिया बाज इसरे लो आ अल्गला अर्पव कजित क Created मेरिकी अल्गलाद ड्सक्री अकार प्रम्पोत भीया की लेका ठाल्बा Prash इस्तिहदाफ सफीनत हर्बीयत अम्रीकीत फी खलीज अदन बियादद मिन ताइरात मुसयरा आपको बता दे कि लाल सागर में हूती के इन हमलों की वज़ा से दुनिया का शिपिंग कारोबार चर्मरा गया है जिसकी वज़ा से माल धुलाई करने वाली कंपनियों को अपने जहाजों को लंबे रास्ते से होकर भेजना पड़ रहा है ये रास्ता दक्षिन अफ्रीका होते हुए जाता है जो बेहद ही खर्चिला है लेकिन अब हूती ने एलान किया है कि वो नए रूट केप ऑफ गुड होप वाले रास्ते पर भी पश्च्वी देशों के जहाजों को निशाना बनाएगा और ऐसे में इसराइल हमास युद का दाइरा बढ़ने का खत्रा मंड़ा रहा है अमेरिका को डर है कि कहीं ये युद पूरे मिडलीस्ट में ना फैल जाए हाला कि अमेरिका और बिटेन ने यमन में हूती के ठिकानों पर कई हवाई हमले भी किये थे लेकिन उसकी वज़ा से हूती की ताकत में कोई कमी नहीं आई है बल्कि उसने और आकरामक तरीके से हमले करना शुरू कर दिया है